तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल math pathshala पर। मैं अंकित वर्मा। दोस्तों आज आपको सिखाऊंगा भिन्नों को आरोही और अवरोही क्रम में कैसे लिखें। तो यहाँ पर देखो दोस्तों, पहला क्वेश्चन है अपन का सात बटे चार, दो बटे सात, एक बटा दो। इसको अपन को आरोही और अवरोही क्रम में लिखना है, मतलब जो संख्याएं दे रखी हैं उनको आरोही और अवरोही क्रम में जमाना है। तो पहले अपन आरोही और अवरोही क्रम को समझ लेते हैं। आरोही क्रम दोस्तों होता है ये आरोही क्रम, इसमें क्या होता है दोस्तों, ये जो सबसे छोटी संख्या होती है वो पहले आती है, जैसे दो, चार, छः, आठ, ठीक है। और इसको बोलते हैं दोस्तों बढ़ता हुआ क्रम, बढ़ता क्रम। बढ़ता क्रम क्यों बोलेंगे? क्योंकि इसमें संख्याएं बढ़ रही हैं, ये बढ़ रही हैं ना, दो, चार, छः, आठ, तो क्या हो रहा है, बढ़ता हुआ क्रम हो रहा है। अब अवरोही क्रम क्या होता है दोस्तों, अवरोही क्रम इसको बोलेंगे, मतलब इसमें सबसे बड़ी संख्या पहले आ जाएगी। तो यहाँ पर आठ कर लो, फिर छः, फिर चार, फिर दो, मतलब सबसे बड़ी संख्या पहले आएगी, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी, ठीक है। और इसको बोलते हैं दोस्तों घटता हुआ क्रम, घटता क्रम। संख्याएं घट रही हैं आठ, छः, चार, दो, तो संख्याएं घट रहे हैं, इसलिए इसको बोलेंगे घटता हुआ क्रम। अब यहाँ पर दोस्तों इस सवाल को कैसे हल करेंगे, अवरोही और आरोही में लिखना पड़ेगा। न तो इसमें अंश समान है और न ही हर समान है। तो अपन क्या करेंगे, चार, सात और दो का लसा निकाल लेते हैं। तो इनका लसा दोस्तों आ जाएगा, आप लसा निकाल के देख लेना, इसका लसा आ जाएगा दोस्तों अट्ठाईस, ठीक है ना। मतलब सात का भी भाग और चार का भी भाग, दो का भी भाग, ऐसी संख्या सबसे छोटी संख्या ढूंढो जिसमें इन तीनों का भाग पूरी पूरी बार चला जाए। तो दोस्तों ऐसी संख्या सिर्फ अट्ठाईस है और अट्ठाईस में ही इनका लस आ जाएगा। तो यहाँ पर लिख लो, दी गई भिन्नों का लस, मतलब हरों का लस, दी गई भिन्नों के हरों का लस।
ये हो जाएगा दोस्तों अट्ठाईस। ठीक है, अब जो अट्ठाईस आया है उसको सभी संख्याओं को आपको उससे गुणा करवा देना है। जैसे सात बटे चार गुणा करवा दो अट्ठाईस से, दो बटे सात, ये दो बटे सात गुणा करवा दो अट्ठाईस से, एक बटा दो गुणा करवा दो अट्ठाईस से, काट दो, ये कटेगा सात बार, इधर काट दो चार बार, छः दूना अट्ठाईस और ये हो जाएगा छः दिकम छः। अब दोस्तों आरोही और अवरोही दोनों में सजा देना है इसको। तो यहाँ पर पहले लिख लेते हैं आरोही क्रम। आरोही क्रम में सबसे छोटी संख्या पहले आएगी। तो सबसे छोटी संख्या देखो यहाँ पर आठ आ रहा है, मतलब दो बटे सात सबसे छोटी संख्या है। उससे बड़ी देखो इधर चौदह आ रहा है, मतलब एक बटा दो उससे बड़ी रहेगी। फिर उनचास आ रहा है, मतलब सात बटे चार सबसे बड़ी रहेगी। अब अवरोही लिखना है, अवरोही क्रम। तो क्या हो जाएगा अवरोही क्रम, उल्टा कर दो, सात बटे चार, एक बटा दो और दो बटे सात। तो दोस्तों ये तो हुआ आरोही और ये हुआ अवरोही। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।